नमस्कार दोस्तों, स्टॉक मार्केट स्टडीज में फिर से एक बार आपको बहुत बहुत स्वागत है। तो आज मैं फिर से आपके सामने कुछ इंपॉर्टेंट कंपनी का अपडेट लेके आया हूँ और आज का वीडियो बहुत इंटरेस्टिंग होने वाला है, तो इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा, क्योंकि इस वीडियो के माध्यम से आपको वो चीज दिखाऊंगा जो आपको बहुत दिनों पहले भी मैंने दिखा था और बीच में भी वीडियो बनाकर आपको शेयर किया था कि पेशेंस कितना आ, होना चाहिए मार्केट के ऊपर काम करने के लिए, वो पेशेंस का कितना फल मिलता है वो भी मैं आज आपके साथ लाइव प्रूफ दिखाऊंगा। तो इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिए और अभी तक अपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर कर लीजिएगा कंटिन्यूअसली वीडियो पाने के लिए और अपडेट्स पाने के लिए। तो चलो अभी देख लेते हैं कौन सा कौन सा वीडियो है इस कंपनी के अंदर, मतलब कौन सा कौन सा कंपनी है इस वीडियो के अंदर। तो फर्स्ट जो कंपनी है जिसके बारे में चर्चा करूँ उसका नाम है इन्फोएज। देखिए इन्फोएज के ऊपर मैं बहुत दिनों से इंतजार कर रहा था, क्योंकि जिस तरीके से इसका रिजल्ट खराब आया था जो लास्ट कुछ क्वार्टर्स में, तो उस सिचुएशन को कंपनी कब हैंडल करेंगे उसके लिए मैं इंतजार कर रहा था। तो फाइनली वो डेट आ चुके हैं, फाइनली वो डेट आ चुके हैं जो मैं आज आपके साथ शेयर करूंगा। तो आप देखेंगे तो डिटेल्स में देखेंगे तो कंपनी के ऊपर इन्फोएज के ऊपर क्वार्टर टू का जो रिजल्ट है वो नेट प्रॉफिट डबल हो चुके हैं इस बार, करीबन दो सौ पाँच करोड़ के आसपास, और दस रुपए करके इसलिए कंपनी क्या किया है, डिविडेंड भी इश्यू किया है। देखिए बहुत सारे लोग मुझे एक क्वेश्चन करते रहते हैं कि सर डिविडेंड दिया क्यों जाते हैं। डिविडेंड इसलिए कंपनी देते हैं कि कंपनी का जो प्रॉफिट हुआ उस उसका कुछ हिस्से के परसेंटेज वो डिविडेंड के हिसाब से जितने सारे शेयर होल्डर है उसको बांटते रहते हैं। और बहुत सारे लोग ये भी सोचेंगे कि सर दस रुपए का डिविडेंड दिया तो मुझे तो फायदा होगा, ऐसे बिल्कुल नहीं। दस रुपए का जो डिविडेंड मिला है उस परसेंटेज के हिसाब से आपका प्राइस का एडजस्टमेंट भी हो जाएगा। मान के चलिए मैं एक एग्जाम्पल दे रहा हूँ, मान के चलिए अभी शेयर का प्राइस दो हजार है, तो इसमें आपको आपको लग रहा है कि दस रुपये आपको डिविडेंड मिला, तो दस रुपये अगर माइनस कर दूं तो आपको कितना one nine nine sorry one nine eight zero तो sorry one nine nine zero तो इस जगह पे आप, आपको प्राइस दिखेगा। इसका मतलब आपका प्राइस का एडजस्टमेंट हो जाएगा। आपको लग रहा है कि मुझे डिविडेंड एक्स्ट्रा मिला, कुछ भी एक्स्ट्रा कंपनी देते नहीं, आपको यही दे रहे हैं कि आप लग रहे आपको लग रहा है बहुत कुछ मिल गया। मान के चलिए आपको मैंने सौ रुपया दिया एक बार और आपको दो बार पचास पचास करके रुपया दे रहा हूँ, तो आपको क्या लगा कि मुझे दो बार पैसा मिला? बिल्कुल नहीं, दो बार तो आपको पैसा मिला। अल्टीमेटली आपको कितना पैसे मिले? पहले सौ रुपीज एक बार मिला था, इस बार दो बार मिला है। यही कंपनी करते हैं डिविडेंड SPLIT देने के ऊपर। तो आपको इस सारी चीजों को समझना पड़ेगा, क्योंकि आज तक एम आर एफ ने, डीमार्ट ने डिविडेंड नहीं दिया, तो उस कंपनी आपको अच्छा अच्छा खासा रिटर्न जनरेट करके दिया। तो कहने का मतलब है कि कंपनी का प्रॉफिटेबिलिटी तो बड़ा है, कितना बड़ा चलो एक बार मैं आपको दिखा भी देता हूँ। अगर सेल्स के बारे में चर्चा करूँ तो छह सौ करोड़ के आसपास सेल्स हुआ था, वो इस बार बढ़ के हो चुके हैं छह सौ छब्बीस करोड़ के आसपास। तो सेल्स में अच्छा खासा ग्रोथ हुआ, सालाना कंटिन्यूअसली ग्रोथ होता जा रहा है। एक्सपेंस को भी कंपनी क्या क्या मेंटेनेंस किए और उस बेसिस में कंपनी क्या हुआ, प्रॉफिट को भी ग्रोथ किया। जैसे पिछले बार कितना था, चौरानवे करोड़ के आसपास प्रॉफिट था, और इस बार कितना प्रॉफिट हुआ, दो सौ चालीस करोड़, ऑलमोस्ट डबल के ऊपर। तो कंपनी के ऊपर इस तरीके से ग्रोथ होने के कारण शेयर में भी एक मैसिव मोमेंटम देखने को मिल सकता है।
और देखिए पिछली बार कुछ क्वार्टर्स में देखेंगे तो कंपनी तो पिछले दो क्वार्टर्स पहले कंपनी तो बिग लॉसेस किए थे करीबन पाँच सौ करोड़ के आसपास। और सोचिए कंपनी जिस तरीके से नेट प्रॉफिट को जनरेट कर रहा है उस बेसिस में देखें तो कंपनी की जो प्रॉफिटेबिलिटी है वो मुझे आ, इस बार अच्छा खासा देखने को मिला। मैंने आपको ये भी बताया था कि फेस्टिवल का माहौल स्टार्ट हो चुका है और अभी इस सिचुएशन में कंपनी की जो रिजल्ट है वो अच्छा खासा आपको दिखेगा। तो नेक्स्ट जो क्वार्टर आने वाला है वहाँ पे भी शायद आपको अच्छा खासा प्रॉफिट देखने का चांसेस रहेगा। तो रही बात इस कंपनी के ऊपर इन्वेस्टर के, तो मैं भी मैं आपको ये भी बताया था कि किसी भी क्वार्टर का जो रिजल्ट है वो रिजल्ट आने से पहले आपको कंपनी के ऊपर इन्वेस्टर जो है उसमें एफ I S और डी एस का इन्वेस्टमेंट आप देख लेना। अगर एफ I S और डी एस का इन्वेस्टमेंट थोड़ा सा भी बढ़ा तो सोचना रिजल्ट अच्छा खासा आने का चांसेस है। तो वही हुआ जो मुझे मैंने पिछले कुछ वीडियो में आपको शेयर किया था कि अच्छा खासा डिलीवरी उठाया जा रहा है, इसका मतलब अच्छा खासा रिजल्ट आने का चांसेस है। क्योंकि हम लोगों को सिर्फ डेटा देखकर सारे के सारे स्कैनर, जैसे हम मैं यूज करता हूँ स्क्रीनर डॉट कॉम, तो इस वेबसाइट के माध्यम से आप सारे डेटा देख सकते हैं, सॉरी स्क्रीनर डॉट इन, इस साइट के माध्यम से सब कुछ देख सकते हैं। इस तरीके से बहुत सारे वेबसाइट को मैं फॉलो करता हूँ। हम लोग को डेटा सिर्फ वेबसाइट मिलते हैं, मगर कंपनी के ऊपर मैनेजमेंट के ऊपर बातचीत सिर्फ इंस्टीट्यूशन ही कर सकते हैं। तो कहने का मतलब है इंस्टीट्यूशन के पास ज्यादा नॉलेज होते हैं और ज्यादा डेटा होते हैं, तो इसलिए हमेशा आपको इंस्टीट्यूशन को फॉलो करके चलना पड़ेगा। रही बात इस कंपनी के ऊपर एज ए लास्ट कुछ फ्यू डेज का डिलीवरी का डेटा, तो कुछ डिलीवरी में उतना खास ग्रोथ देखने को नहीं मिला जिस तरीके से ग्रोथ होना चाहिए था, क्योंकि मार्केट देखिए अभी भी उतना हाई वॉल्यूम में अपसाइड में ट्रेंड नहीं कर रहा है, अभी भी प्रेशराइज में है, कभी गिर रहा है कभी ऊपर जा रहा है। तो इसी तरीके से वॉलेटिलिटी के ऊपर कंपनी काम कर रहा है, सॉरी मतलब मार्केट काम कर रहा है। तो उस सिचुएशन में कंपनी के भी ऊपर भी उतना एग्रेसिवली लोग बाय नहीं करेंगे। जब मार्केट फिर से रिवर्सल होना स्टार्ट हो जाएंगे तब एग्रेसिवली लोग होल्डिंग को ऐड करेंगे। तो कंपनी के ऊपर चार्ट पैटर्न के बारे में बात करूँ तो आपको मैं ये भी बताया, एक बिग जैसे शोल्डर, उसके बाद बिग जैसे हेड बना, फिर से एक शोल्डर यहाँ पे बनने जा रहा है। तो फाइनली शोल्डर अभी तक बना नहीं, तो मुझे लगता है टाइम लगेगा, क्योंकि यहाँ पे जिस तरीके से पैटर्न क्रिएट हो रहा है तो मुझे लगता है थोड़ा सा टाइम लग सकता है। अभी कितना टाइम लगेगा इस शोल्डर को कंप्लीट होने में वो वो तो बाद में पता चलेगा। और मैंने आपको ये एक लेवल भी मेंशन किया था, यहाँ पे स्ट्रांगली एक सपोर्ट जोन है, और सपोर्ट जोन के बाद देखिए यहाँ पे रिटेस्ट रिटेस्टमेंट किया, और सपोर्ट दो तरीके से है। पहले तो यहाँ पे एक सपोर्ट भी है, उसके साथ साथ यहाँ पे एक strongly two hundred days E M A भी है। एक बार टच किया वापस गया, फिर से उसको रिट्रेसमेंट किया, टच किया, उसके बाद देखिए वापस जा रहा है। और मुझे लगता है इस जो सिचुएशन यहाँ पे क्रिएट हुआ है, मैंने आपको पिछले वीडियो में शेयर किया था, और मुझे लगता है यहाँ पे four thousand sorry forty eight hundred eighty six level तक वो इजीली अचीव कर सकता है। बाकी आपके क्या राय है जरूर मुझे कमेंट्स करके बताना। नेक्स्ट जो कंपनी है जिसके बारे में चर्चा करूँ उसका नाम है BALAJI AMINES. तो BALAJI AMINES के बारे में चर्चा करूँ तो ये एक केमिकल सेक्टर से बिलोंग करते हैं।
इस कंपनी की जो परफॉर्मेंस है आपको बेस्ट तरीके से देखने को मिलेगा। जैसे R O C R O E देखेंगे तो कंपनी का अच्छा खासा ग्रोथ दिखेगा और इनकम भी अच्छा खासा है, कर्जा एकदम ना के बराबर है। देखिए केमिकल सेक्टर के ऊपर काम कर रहे हैं तो इसलिए कंपनी के ऊपर थोड़ा सा प्रेशराइज है, क्योंकि कंपनी का जो मेन बिजनेस है वो स्पेशलिटी केमिकल्स के ऊपर है और फार्मा सेक्टर के ऊपर भी कंपनी बिजनेस करते हैं। तो अभी स्पेशलिटी केमिकल के जितने सारे कंपनीज प्रोडक्ट बना है उसके सारे कंपनीज के ऊपर बहुत ज्यादा करेक्शन का मोमेंटम देखने को मिला। अभी करेक्शन क्यों हो रहा है, क्योंकि उसके बारे में मैं बहुत बार चर्चा कर चुका हूँ। ये चाइना क्या कर रहा है, पूरा का पूरा यूरोप मार्केट में वो प्रोडक्ट को बेच रहा है। तो यूरोप मार्केट में उसका केमिकल का प्रोडक्ट वो सस्ते दामों में डिस्काउंट प्राइस में बेच रहा है। मान के चलिए जो प्रोडक्ट की कीमत सौ रुपीज है, जो इंडिया बेच रहा था सौ रुपीज में, वही प्रोडक्ट चाइना भी बेच रहा है नाइन्टी रुपीज में। तो इतना बड़ा डिस्काउंट देने के कारण इंडियन मार्केट का जो मतलब बिजनेस है वो थोड़ा सा कम हुआ, क्योंकि हर कोई व्यक्ति सस्ते दामों में ही प्रोडक्ट को खरीदारी करना चाहेंगे। हाँ, चाइना आप कहेंगे कि सर चाइना ऐसे हर क्या कंटिन्यू हर टाइम करते रहेंगे, ऐसे बिल्कुल नहीं, वो हर टाइम कर नहीं कर पाएंगे, क्योंकि उसका जो रिजर्व पड़े हुए थे, जो कोविड कोविड के टाइम में जो इन्वेंटरी ज्यादा हो गया था, उसको क्लियर करने के लिए वो इसका इस तरीके से डिस्काउंट दे रहे हैं। तो जब क्लियर हो जाएगा तो फिर से वो नया जो इन्वेंटरी होगा तो उसके ऊपर वो डिस्काउंट नहीं दे पाएंगे, क्योंकि उसका कॉस्टिंग ज्यादा हो जाएगा, जहाँ पे उसका प्रॉफिट मार्जिन नेगेटिव में चला जा सकते हैं। तो थोड़ा सा पेशेंस का गेम है, अभी पेशेंस के साथ बने रहना होगा। और रही बात कंपनी का रिजल्ट फाइनली आ चुके हैं, मैं पहले ही बोल चुका हूँ, रिजल्ट आपको अच्छा नहीं दिखेगा, फिफ्टी परसेंट सेल्स डाउन हो चुके हैं, क्योंकि सिर्फ यही कंपनी के ऊपर नहीं, किसी भी केमिकल्स कंपनी को उठाकर देख लीजिएगा, सारे के सारे यही हालत दिखेगा। तो सेल्स कम होने के कारण प्रॉफिट भी देखिए कम हो चुके हैं। तो ऑलमोस्ट देखा जाए तो थ्री टाइम से भी ज्यादा थ्री टाइम से भी ज्यादा कंपनी का प्रॉफिट मार्जिन कम हुआ, तो जिसके चलते एक भारी भरकम करेक्शन भी देखने को मिला है। तो उसके बारे में डिस्कशन करूँ तो उससे पहले इंस्टीट्यूशन के बारे में चर्चा करूँ। देखिए प्रोमोटर के बाद एफ एस के पास होल्डिंग्स तो है, डी एस के पास छोटे मोटे होल्डिंग्स है और पब्लिक के पास भी अच्छा खासा होल्डिंग देखने को मिला है। अभी एज ए इन्वेस्टर के बारे में बात करूँ तो आप देख सकते हैं कि BALAJI AMINES के ऊपर एक ही बात कहूंगा कि इस कंपनी के ऊपर जो डेटा यहाँ पे अवेलेबल है, जो डेटा यहाँ पे देखने को मिला है, उस डेटा के आधार के हिसाब से बात करूँ तो लास्ट कुछ फ्यू डेज में कंपनी के ऊपर डिलीवरी कंटिन्यूसली ऐड किया जा रहा है। इसका मतलब जब भी शेयर का प्राइस का करेक्शन हुआ तब भी कुछ क्वांटिटी यहाँ पे ऐड किया जा रहा है। अभी BALAJI AMINES के बारे में एक ही बात कहूँ कि कंपनी के ऊपर जो चार्ट पैटर्न है, तो मैंने आपको एक लेवल मेंशन अभी आपके साथ शेयर किया था कि जब भी कोई कंटिन्यूसली बाइंग कैंडल दिखे, कंटिन्यूसली बाइंग मतलब इसके बीच में मैं थोड़ा सा जूम करके आपको दिखा देता हूँ। देखिए इस तरीके से कंटिन्यूसली बाइंग ट्रेड बना और जहाँ पे बीच में कोई भी रेड कैंडल नहीं है, तो इस लेवल को टॉप लेवल से डाउन लेवल तक मार्किंग कर लेना, तो यही आपका रेंज होना चाहिए ट्वेंटी परसेंट के ऊपर। तो ऑब्वियसली ट्वेंटी परसेंट के ऊपर बनना। और एक प्लस पॉइंट क्या है, टू हंड्रेड डेज नीचे इसको बनना चाहिए। टू हंड्रेड डेज और, और जो ई एम ए है उसके नीचे अगर बने तो हायर पॉसिबिलिटी है, जब भी यहाँ पे टच करेंगे तो वो अपर साइड में जाएगा। देखिए टच करने के बाद ऊपर गया और टारगेट के आसपास से ही वापस आया।
मैं मान ही लेता हूँ टारगेट नहीं हुआ, तो फिर से आपको अपॉर्चुनिटी दिया जा रहा है, फिर से आपको अपॉर्चुनिटी दिया जा रहा है और नेक्स्ट जो लेवल है यहाँ तक टारगेट होने का चांसेस है। तो फिलहाल के लिए मार्केट के ऊपर प्रेशराइज है, सेक्टर के ऊपर प्रेशर है, तो और भी ज्यादा गिरावट होने का चांसेस भी मिल सकते हैं। तो प्लीज सोच समझकर संभल कर काम करिएगा। तो आपके क्या राय है इस कंपनी के ऊपर जरूर मुझे कमेंट्स करके बताना। नेक्स्ट जो कंपनी जिसके बारे में चर्चा करूँ उसका नाम है हिंदुस्तान फूड्स लिमिटेड। देखिए हिंदुस्तान फूड्स लिमिटेड एक ऐसा कंपनी है जिसके मुझे बेस्ट पॉइंट कुछ लगा कि इसका जो कस्टमर बेस है वो बहुत स्ट्रांग है, क्योंकि इसका अगर वेबसाइट विजिट करेंगे तो आपको सब कुछ डेटा देखने को मिल जाएगा। तो इस कंपनी का वेबसाइट दिखाने से पहले कंपनी का क्वार्टरली रिजल्ट मैं दिखा देता हूँ। देखिए सेल्स के मामले में पिछले सालों में जो सेल्स हुआ था उससे थोड़ा सा सेल्स बढ़ा, मगर क्वार्टर क्वार्टर को कंपनी बीट नहीं कर पाया। सेम टू सेम रेंज में कंपनी का सेल्स देखने को मिला। और मुझे इस कंपनी के ऊपर एक प्लस पॉइंट जरूर अच्छा लगता है कि कंपनी का जो सेल्स इतना अच्छा खासा हो रहा है, कंपनी पाँच हज़ार नौ सौ करोड़ का कंपनी होने के बाद भी अच्छा खासा कंपनी सेल्स भी कर रहा है और प्रॉफिट भी मेंटेन कर रहा है। और एक चीज आप ध्यान दीजिएगा, कंपनी का जो ऑपरेटिंग प्रॉफिट जो मार्जिन है वो छह परसेंट से बढ़ के हो चुके हैं आठ परसेंट। जब भी कोई एफ एम सी जी प्रोडक्ट के ऊपर काम करने वाला कंपनी होते हैं तो उसका मार्जिन बहुत कम होते हैं, तो उस मार्जिन के हिसाब से अगर वन परसेंट का भी ग्रोथ हुआ ना तो सोच लेना एक अच्छा खासा ग्रोथ है। तो छह परसेंट से बढ़ के हो चुके हैं आठ परसेंट के आसपास। तो कंपनी के जो नेट प्रॉफिट है वो भी देखिए उन्नीस परसेंट से बढ़ के हो चुके हैं पच्चीस परसेंट तक। तो कंपनी की जो प्रॉफिटेबिलिटी है वो लगातार लगातार यहाँ पे क्या हो रहा है, बढ़ते जा रहा है। तो इस बेसिस में देखा है तो कंपनी क्वार्टर को भी बीट किया और ईयर ऑफ ईयर बेसिस को भी बीट किया, तो इसका मतलब अच्छा खासा कंपनी का ग्रोथ हो रहा है। अगर इसी कंपनी के कस्टमर बेसिस में दिखा दूं तो आप देख सकते हैं हिंदुस्तान यूनिलीवर, साथ ही साथ जोमोस, उसके साथ साथ अर, मतलब अरविंद, उसके साथ जायडस वेलनेस, I T C, और भी देखिए कितने बड़े बड़े कस्टमर है, इमामी है, बाटा है, साथ ही साथ रिकेट है, उसके साथ साथ टाटा कंज्यूमर प्रोडक्ट्स है, उसके साथ मैरिको है। आप देखेंगे तो कितने बड़े बड़े कस्टमर, गोदरेज भी है, जी एस के भी है, गोबर है, विप्रो है, पेप्सिको है, हिमालय है, लैक्मे, तो कोका कोला, तो डीमार्ट, रिलायंस, तो कस्टमर का कोई कमियां नहीं है इसके पास। इस कंपनी के ऊपर अभी से फोकस रखिए क्योंकि इसका कस्टमर बहुत स्ट्रांग है, जिस कस्टमर को वो प्रोडक्ट को सेल ऑफ करते हैं। तो रही बात कंपनी के ऊपर इन्वेस्टर के, तो देखिए प्रमोटर से लेकर F S D S public हर किसी ने इस कंपनी के ऊपर निवेश करके रखे हैं। तो कहने का मतलब है इस कंपनी के ऊपर अच्छा खासा निवेश हो रहा है, तो इस और इसीलिए अच्छा खासा इन्वेस्टमेंट हो रहा है, तो इस कंपनी का ग्रोथ होने का चांसेस फ्यूचर में ज्यादा देखने को मिल सकता है। और रही बात इस कंपनी के बैलेंस शीट का, तो इस बात को आपको याद रखना है, जब भी कोई कंपनी का रिजर्व बढ़ते हैं उसके साथ साथ कर्जा भी बढ़ते हैं, रिजर्व से ज्यादा कर्जा है। मैं मान लेता हूँ कंपनी का जो टोटल शेयर कैपिटल है और रिजर्व है वो कर्जे को बीट नहीं कर पाया, इसका मतलब थोड़ा सा तो यहाँ पे वीकनेस है। अभी ये देखना है कि कंपनी कर्जा क्यों लिया। कंपनी को देखिए एक सौ सात करोड़ के आसपास टोटल इस बार ट्रेड मिला, तो एक सौ सात करोड़ का ट्रेड ट्रेड मिला और कंपनी प्रॉफिट कितने किए, पचासी करोड़। तो कंपनी कहाँ से वो पैसे को मिटाएंगे? एक सौ सात करोड़ का ट्रेड मिला और पचासी करोड़ का टोटल प्रॉफिट हुआ। तो कंपनी तो प्रोजेक्ट को कर नहीं पाएंगे, तो इसलिए कंपनी क्या किया, कर्जा उठाया है। हाँ, कर्जा थोड़ा सा ज्यादा है इस कंपनी का, बाकी सारे पैरामीटर्स देखा जाए तो ठीक ठाक ही है। तो बाकी आपकी इस कंपनी के ऊपर क्या राय है जरूर कमेंट्स करना। चार्ट पैटर्न्स के बारे में मैं चर्चा करूँ तो इस कंपनी के ऊपर आप चार्ट पैटर्न देखेंगे तो यहाँ पे एक ट्रेड बना था, वो कुछ इस तरीके से कंटिन्यूसली बाइंग ट्रेड बना था, जो पिछले में रोसारी बायोटेक्स के ऊपर दिखा चुका हूँ। जो ट्रेड बना था अट्ठाईस परसेंट के आसपास। और मैं आपको बहुत बार बोल चुका हूँ, जब भी इस तरीके से कोई ट्रेड बनता है तो सबसे पहले हायर लेवल को, टॉप लेवल को और डाउन लेवल को मार्किंग करना, क्योंकि यहाँ पे तीन कैंडल में ग्रीन बना था और यहाँ पे अट्ठाईस परसेंट का टारगेट बना था। जब भी नीचे आया यहाँ पे एंटी बना और देखिए बूम, कितने जल्द से जल्द टारगेट गया है, आप देख सकते हैं। ये होते हैं एक अलग लेवल का पावर। तो आप इस सारे चीजों को अगर सीख लेंगे ना तो आपको किसी का जरूरत नहीं है, मेरे भी कभी जरूरत नहीं पड़ेगा कि सर मुझे कोई कंपनी के ऊपर स्टडी करके दीजिए, आप खुद स्टडी कर सकते हैं। मेरा मकसद एक ही है कि इंडिया का जब जिस तरीके से ग्रोथ हो रहा है उस तरीके से हर व्यक्ति का ग्रोथ हो, हर व्यक्ति सीख कर पैसा कमाए, ऐसे नहीं कि किसी का टिप्स लेकर किसी का बात सुनकर पैसा कमाए, जहाँ पे वो लोग बुरी तरीके से फंस सकते हैं। आज बहुत ज्यादा लोग लॉसेस करते हैं लोगों को टिप्स लेकर। मैं कभी भी टिप्स आपको नहीं दिया। हाँ, मैं आपको टेलीग्राम चैनल बना के आपको शेयर कर रहा हूँ, वो आपको एज ए एजुकेशन पर्पस में सारी चीजों को आपको सिखाने के लिए, आप वहां पे जाकर सीख सकते हैं। सारी चीज आप सीख कर काम करिए, किसी भी ब्लाइंडली किसी के ऊपर भरोसा मत करिए, मेरे ऊपर भी नहीं। आपको वेरीफाई करना होगा, उसके बाद काम करना होगा। तो नेक्स्ट जो कंपनी है जिसके बारे में चर्चा करूँ उसका नाम है एवेंस टेक्नोलॉजीज लिमिटेड। तो एक टेक्नोलॉजीज बेसिस कंपनी है। अगर इस कंपनी के बारे में बात करूँ, एक ट्रेडिंग कंपनी है। तो इस कंपनी ने एक बहुत बड़ा अपडेट दिया, वो है SPLIT का। तो दस तारीख को आपको एक के बदले पांच शेयर आपको एज ए SPLIT के हिसाब से मिलने वाला है। ये था कुछ कंपनीज के अपडेट। वीडियो में अगर जानकारी अच्छा मिले तो प्लीज लाइक करना, दोस्तों के साथ भी शेयर करना, चैनल को सब्सक्राइब भी करना। मिलते नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अच्छे से रहिए, अपने ख्याल रखिए। धन्यवाद।